STUDY ZONE HUB पर मैं सुधीर कुमार आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम cits final exam के जो Training methodology, जिसे हम pot कहते हैं, और pot का पूरा नाम principle of Teaching होता है, उसके मॉडल क्वेश्चन के चौथे पार्ट लेकर हाजिर हो गए हैं। इसमें हम उन्हीं क्वेश्चन को देखते हैं जो हमारे एग्जाम के दृष्टि से इम्पोर्टेंट है, और ये जितने भी क्वेश्चन है वो निमी बुक से संबंधित है। तो आपसे यही कहना है कि अगर आप cits final exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप एक बार इस वीडियो को जितने भी मॉडल क्वेश्चन के पार्ट आ रहे हैं उन सभी पार्ट को देखिए और अच्छा नंबर प्राप्त कीजिए। तो चलिए देर न करते हुए हम एक एक करके इन सभी क्वेश्चन को देखते हैं जो आज के पार्ट में है। देखिए, जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि A D D I E का कौन सा चरण सीखने के उद्देश्य से संबंधित है। ध्यान दीजिएगा, जो A D D I E है इसका ये क्या है, तो ये एक मॉडल है। क्या है? मॉडल है। किसके, किसका मॉडल है? तो इंस्ट्रक्शन देने का मॉडल है। क्या? निर्देश देने का एक मॉडल है। तो इसमें से जो पहला आप ए देख रहे हैं, ए, ए का मतलब होता है, आप ध्यान दीजिएगा इसमें क्वेश्चन भी आता है कि जो ए डी है, A D D I E होता है, उसका जो ए का मतलब क्या होता है। तो देखिए, ए का मतलब होता है एनालिसिस फेज, जिसे हम विश्लेषण का चरण कहते हैं। डी है उसका मतलब होता है डिजाइन फेज, जिसे हम डिजाइन चरण कहते हैं। और जो दूसरा डी है इसका मतलब होता है डेवलपमेंट फेज, जिसे हम विकास चरण कहते हैं। और एक आई है, आई, आई का मतलब होता है इम्प्लीमेंटेशन फेज, जिसे हम कार्यान्वयन चरण कहते हैं। और जो आप ई देख रहे हैं, ई, ई का मत, पूरा नाम होता है क्या? ई का मतलब है इवैल्यूएशन फेज, जिसे हम मूल्यांकन का चरण कहते हैं। तो आता है क्वेश्चन कि ए का मतलब क्या है, एडिट में ए का मतलब क्या होता है, आई का मतलब क्या होता है, ई का मतलब क्या होता है। तो इसे आप देख लीजिएगा। ए का मतलब क्या, एनालिसिस, डी का मतलब डिजाइन, दूसरा डी का मतलब डेवलपमेंट, आई का मतलब इम्प्लीमेंटेशन और ई का मतलब इवोल्यूशन। तो चलिए तो हम क्वेश्चन की तरफ फिर से बढ़ते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है, कह रहा है कि सीखने के चरण में किसका, किन चरणों का संबंधित है, किस कौन सा चरण सीखने से संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, जो विश्लेषण चरण होता है, जो क्या होता है, एनालिसिस फेज होता है, इसी में कोई व्यक्ति कोई भी कुछ भी सीखता है। तो सीखने के लिए कौन सा चरण है हमारा, तो विश्लेषण का चरण है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि शिक्षण के किस चरण में प्रशिक्षक को सुरक्षा उपकरण का प्रयोग करना चाहिए। मतलब कि आप कहीं शिक्षण देने जा रहे हैं तो आप कब जो प्रशिक्षक है, जो ट्रेनर है, जो इंस्ट्रक्टर है, वो क्या कब सुरक्षा उपकरण का प्रयोग करेंगे। तो ऑप्शन ए है तैयारी के समय, ऑप्शन बी है प्रेजेंटेशन के समय, सी है एप्लीकेशन के समय और डी है टेस्ट या असाइनमेंट के समय। इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए, तैयारी के समय हम क्या करते हैं, जो भी प्रशिक्षक होते हैं, ट्रेनर होते हैं, इंस्ट्रक्टर होते हैं, वो क्या करते हैं, सुरक्षा उपकरण का उपयोग करते हैं। कब? तैयारी के समय उसको उपयोग करके रख लेते हैं। उसके बाद जब प्रेजेंटेशन होता है तब उसका उपयोग ये प्रदर्शन किया कराया जाता है। क्या किया जाता है? प्रदर्शन कराया जाता है। जो सुरक्षा उपकरण है उसको पहले हम चेक कर लेते हैं, कब? तैयारी के समय ही उसकी चेकिंग कर ली जाती है। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कर रहा है कि पढ़ने के बाद या पाठ के बाद, अगर आप पढ़ाई पढ़ाने के बाद या पाठ के बाद किस चरण में प्रशिक्षुओं को उस उनके ज्ञान का प्रशिक्षण किया जाता है। मतलब अगर आप पढ़ा दिए, पढ़ाने के बाद आप कब जो भी ट्रेनीज है उनका ज्ञान का प्रशिक्षण कैसे करेंगे, कि आप कैसे देखेंगे कि हाँ हमने जो पढ़ाया वो लड़के लोगों को अच्छे से समझ में आया है। तो ये कौन सा हो जाएगा? तो देखिए ऑप्शन नंबर ए है वो है तैयारी, बी है प्रेजेंटेशन, सी है एप्लीकेशन और डी है टेस्ट या असाइनमेंट। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या? टेस्ट या असाइनमेंट के समय में हम क्या करेंगे, जो भी ट्रेनिंग जो होंगे उनसे हम उनकी ज्ञान का प्रशिक्षण लेंगे। क्या लिख लेंगे? प्रशिक्षण किया जाता है कब? जब टेस्ट या असाइनमेंट के समय में। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि शिक्षार्थियों को किस चरण में प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। अगर कोई भी ट्रेनिज है, अगर आप वहाँ पर पढ़ा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, शिक्षण का कार्य करा रहे हैं, तो कब छात्र आपसे मतलब क्वेश्चन पूछे उसके लिए कब आप उनको कहेंगे कि आप प्रोत्साहित करेंगे कि आप हमसे इस फेज में हमसे इस चरण में क्वेश्चन कीजिएगा। तो ऑप्शन नंबर ए है वो है तैयारी के समय, बी है प्रेजेंटेशन के समय, सी है एप्लीकेशन के समय और डी है टेस्ट या असाइनमेंट के समय। इसका जो सही आंसर होगा वो जाता है हमारा डी। लेकिन आप कहेंगे सर प्रेजेंटेशन के समय में हो सकता है, तो लेकिन देखिए जो प्रेजेंटेशन है उसमें अगर आप क्वेश्चन पूछिएगा, कोई ट्रेनिंग क्वेश्चन पूछता है तो उसमें डिस्टर्बेंस पैदा हो जाता है। क्या उसमें डिस्टर्बेंस पैदा हो जाता है जिससे कि हमारी प्रेजेंटेशन में बाधा आ जाती है। तो इसलिए जो हमारे नीमी बुक है उसमें कहा गया है कि जो टेस्ट या असाइनमेंट के समय में आप किसी भी ट्रेनिज का क्या कीजिए, आप प्रशिक्षण ले सकते हैं, उसकी ज्ञान का प्रशिक्षण ले लीजिए या उनसे कहिए कि हमसे क्वेश्चन पूछे और अपनी डाउट को कंप्लीट करें। तो कब? टेस्ट असाइनमेंट के समय में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं कि क्वेश्चन कर रहा है कि किस चरण के अंतर्गत उपकरणों और सामग्रियों को कक्षा में के संचालन के लिए शामिल किया गया है। मतलब अगर क्या करना है आपको, कोई उपकरण या सामग्री है कक्षा में संचालन करना है, उसको दिखाना है, उपयोग करना है, तो आप उसको कब शामिल करते हैं, कब आप उसको शामिल करते हैं, इसको आपको बताना है। ऑप्शन ए है तैयारी के समय, बी है प्रेजेंटेशन के समय, सी है एप्लीकेशन के समय और डी है टेस्ट या असाइनमेंट के समय। तो देखिए जो प्रेजेंटेशन है उस समय उसका क्या करते हैं हम, उपयोग करते हैं। क्या करते हैं? उपयोग करते हैं। लेकिन जब शामिल कराया जाता है तो शामिल कब कराएंगे? जब आप तैयारी करते हैं, सोचते हैं कि हाँ इस उपकरण को दिखाना है, तो आप कब शामिल करते हैं उसको, तो तैयारी के समय ही आप क्या करते हैं, उस उपकरण या सामग्री को शामिल कर लेते हैं, लेकिन आप उसका उपयोग कब करते हैं, प्रेजेंटेशन के समय में उसका उपयोग करते हैं। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा क्या, तो ऑप्शन नंबर ए, तैयारी के समय हम क्या करते हैं, कोई भी उपकरण हो या सामग्री हो कक्षा में संचालन के लिए शामिल करते हैं, और पर उसका उपयोग कब करते हैं, तो प्रेजेंटेशन के समय में उसका उपयोग करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है कि लेसन प्लान के उपयोग करने के फायदे क्या है। अगर जो आप लेसन प्लान बनाते हैं उसके फायदे क्या है उसको आपको बताना है। देखिए ऑप्शन ए दिया वो कह रहा है कि उपयुक्त वातावरण बनाने के लिए, बी है उचित शिक्षण के उद्देश्य के लिए, सी है विषय को तार्किक क्रम में विकसित करने के लिए, और डी है अभ्यास के नियम लागू करने के लिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाए क्या, ऑप्शन नंबर डी, अभ्यास के नियम को मतलब नियमित पूर्वक चलाने के लिए ज़्यादा समय ना लगे, लड़के लोगों को सटीक आंसर मिलता रहे, वो अच्छा से समझ जाए, उनको ज्ञान अच्छा से मिले, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, लेसन प्लान, मतलब कि हम अपने जो भी हमारा टॉपिक है उसे भटके ना, उसके लिए हम लेसन प्लान का प्रयोग करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि अभ्यास के नियम लागू कराने करने के लिए हम क्या करते हैं, लेसन प्लान का प्रयोग करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि शिक्षार्थी से कक्षा में किस उद्देश्य से प्रश्न करेंगे। अगर आप क्या कर रहे हैं, शिक्षार्थी आप कहीं पर पढ़ा रहे हैं, शिक्षण का कार्य करा रहे हैं, तो उसमें जो शिक्षार्थी हैं, ट्रेनीज हैं, उनसे जो प्रश्न पूछेंगे तो आपका उद्देश्य क्या होना चाहिए प्रश्न पूछने का। ऑप्शन ए दिया है कि शिक्षार्थी का स्कोर अंक अधिक के लिए, शिक्षार्थी का ध्यान बनाए रखने के लिए, सी है सोचने और जवाब देने का अवसर प्रदान करने के लिए, और डी है सबसे बुद्धिमान शिक्षार्थी का चयन करने के लिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या होगा हमारा, शिक्षार्थी का ध्यान बनाए रखने के लिए हम क्या करते हैं, उससे क्वेश्चन करते हैं। हमारा उद्देश्य जो होना चाहिए, अगर कक्षा में आप पढ़ा रहे हैं तो आपका उद्देश्य शिक्षार्थी से प्रश्न पूछने का ये होना चाहिए कि वो क्या करे कि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा आप पर फोकस करे, आप आओ ध्यान से बना भटके ना, आप जो पढ़ा रहे हैं उसको अच्छा से समझे। इसके लिए हम क्या करते हैं, बीच बीच में क्वेश्चन करते रहते हैं जिससे कि उनका ध्यान बना रहे। चलिए अगला क्वेश्चन है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है कि शिक्षक एक कक्षा में विद्यार्थियों को चौकस कैसे करते हैं। तो आपको क्या करना है, कोई इंस्ट्रक्टर है वो ट्रेनीज को चौकस करना है तो किसका उपयोग करेंगे। ऑप्शन ए है वो है कि उसका नाम बुलाकर, बी है प्रचार से रिपोर्ट करके, सी है उसे दंड देकर, और डी है अनुशासनात्मक प्रश्न का उपयोग करके। तो आप इसका जो सही आंसर हो जाए क्या, तो ऑप्शन नंबर जो डी है अनुशासनात्मक प्रश्न को हम पूछेंगे और उससे हम चौकस करेंगे, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि कक्षा में शिक्षार्थियों को पढ़ाने के बाद शिक्षा और परिणाम का प्रशिक्षण कराने के लिए प्रशिक्षक द्वारा किस प्रश्न का उपयोग किया जाता है। अगर आप क्या करना है, कोई भी शिक्षार्थी या ट्रेनीज है उसको पढ़ाने पढ़ाने के बाद परीक्षा और परिणाम का प्रशिक्षण कराने के लिए जो ट्रेनीज हैं, जो इंस्ट्रक्टर होते हैं, क्या जो इंस्ट्रक्टर होते हैं वो किस प्रकार के प्रश्न का उपयोग करते हैं।
ऑप्शन ए है वो है प्रारंभिक प्रश्न, बी है विकासशील प्रश्न, सी है अनुशासनात्मक प्रश्न और डी है पुनः पुनर्जीकरण प्रश्न। मतलब क्या कि वो फिर, फिर से दोहराते हुए प्रश्न पूछेंगे, जो भी आप पढ़ाए उससे रिलेटेड करके क्वेश्चन पूछेंगे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। क्या, पुनः पुनर्जीकरण प्रश्न पूछते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि तैयारी चरण पर किस प्रकार के प्रश्न का उपयोग किया जाता है। जब आप तैयारी चरण है जो आप प्रिपरेशन करते हैं उस समय किस प्रकार का प्रश्न का प्रयोग करना चाहिए। ऑप्शन ए है ड्रिल प्रश्न, बी है असाइनमेंट प्रश्न, सी है प्रारंभिक प्रश्न और डी है व्यापक प्रश्न। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। क्या, असाइनमेंट प्रश्न का प्रयोग करेंगे। जब आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी प्रेजेंटेशन के लिए तो आप असाइनमेंट शीट बनाएंगे, उसमें असाइनमेंट प्रश्न होते हैं जो आप क्या करते हैं उसका उपयोग करेंगे। कब, जब आप तैयारी चरण प्रिपरेशन फेज में आप क्या करेंगे, असाइनमेंट प्रश्न का प्रयोग करेंगे। तो ये रहे आज के हमारे Training methodology यानी पीओटी, पीओटी का पूरा नाम principle of Teaching के जो हम मॉडल क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं उसके क्वेश्चन आपको कैसे लगे। अगर आपको अच्छे क्वेश्चन लग रहे हैं तो आप कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आने वाले जो भी इससे रिलेटेड पार्ट हैं, पार्ट के वीडियो हैं वो आपको मिलते रहे।